आज हमारा टॉपिक है Clostridium Tetani. Clostridium Tetani क्या है? एक बैक्टीरिया है जो कि क्या है, ग्राम पॉजिटिव रॉड्स के अंदर आता है। ग्राम पॉजिटिव रॉड्स वो रॉड्स हैं जिनके ऊपर हम ग्राम स्टेनिंग करते हैं और वो ब्लू या पर्पल कलर शो करती हैं। अगर हम इसके शेप और साइज की बात करें, मॉर्फोलॉजी की बात करें, तो देखा जाता है कि ये ड्रम स्टिक जैसा पाया जाता है। ड्रम स्टिक जैसा होता है वैसे ही होता है। इसका शेप इस तरीके से बना होता है, यानी कि बीच में क्या होता है, बीच में देखा जाता है बैकली होती है, रॉड होती है, और उसके साइड में क्या होता है, और उसके साइड में देखा जाता है कि एक राउंड शेप का एक सर्कुलर पार्ट होता है जिसको हम बोलते हैं स्पोर होता है। तो क्या होता है, ये जो बैक्टीरिया होता है ये क्या है, ग्राम पॉजिटिव रॉड्स के अंदर आता है। साथ ही साथ क्या है, ये स्ट्रिक्ट एनारोब होते हैं। स्ट्रिक्ट एनारोब यानी ये बिल्कुल भी इनको ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट नहीं होती ग्रो होने के लिए। अगर इनको ऑक्सीजन दी जाती है तो ये क्या कर जाते हैं, डेथ हो जाती है इनकी, ये मर जाते हैं। साथ ही साथ ये ड्रम स्टिक अपीयरेंस होता है। देखा जाता है इसमें आ, इसके जो कि टर्मिनल पार्ट होता है, यानी कि जो इसका बैक्टीरिया का टर्मिनल पार्ट होता है, वहाँ पर क्या स्पोर्स पाए जाते हैं या फिर ये आउटसाइड द बॉडी पाए जाते हैं स्पोर्स, जो भी बैक्टीरियल सेल है उसके। ओके, देन हम बात करते हैं सोर्सेज के बारे में कि sources and mode of transmission क्या है। सोर्सेज में देखा जाता है कि ये एयर या फिर डस्ट में पाए जाते हैं मेनली, जो भी एयर है या फिर डस्ट है वहाँ पर ही मेनली पाए जाते हैं। साथ ही साथ क्या है, it enter through puncture wound. ये कैसे एंटर करता है, जहाँ पर भी कोई कट है, जहाँ पर भी हमारी स्किन के ऊपर कोई पंचर हो गया है, तो वो जो वुंड होता है उसके थ्रू क्या कर जाते हैं, एंटर कर जाते हैं। ओके, देन हम देखते हैं कि किसके थ्रू कर सकते हैं एंटर। तो देखते हैं कोई भी सर्जरी की जा रही है, आ, सर्जरी के दौरान जो भी इंस्ट्रूमेंट यूज़ कर रहे हैं, मान लीजिए वो अनस्टेराइल हैं, उनके ऊपर बैक्टीरिया प्रेजेंट है और वो एंटर करके क्या कर सकता है, ये डिसीज़ कॉज कर सकता है या फिर कोई भी इन्फेक्शन कॉज कर सकता है। सेकंड हम देखते हैं बाय स्प्लिंटर। स्प्लिंटर यानी एक इंस्ट्रूमेंट होता है, एक वायर की तरह रॉड जो कि मेटलिक होता है, उसके थ्रू हो सकता है। थर्ड हम देखते हैं इलिसिट ड्रग। इलिसिट ड्रग्स क्या होती हैं, यानी कि वो ड्रग्स होती हैं जैसे कि कोका कोकीन हो गया या फिर जो गांजा हो गया, इस तरीके की जो ड्रग्स होती हैं जो कि प्लांट्स से बनाई जाती हैं। अगर वो प्लांट्स के ऊपर प्रेजेंट होगा स्पोर, तो वो स्पोर क्या कर सकता है, उन इलिसिट ड्रग्स के थ्रू हमारी बॉडी के अंदर एंटर करके हमें इन्फेक्शन कॉज कर सकता है। एंड देन देखते हैं सेवरल बर्न। अगर बहुत ज़्यादा सेवरल बर्न हो गया है, सीवियर बर्न हो गया है, तो सीवियर बर्न के कारण क्या हो सकता है, हमारी स्किन बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होती है, एक्सपोज बहुत ज़्यादा हो जाता है आ, हमारा इंटरनल इन्वायरमेंट बॉडी का, और उसके थ्रू क्या हो सकता है, इन्फेक्शन कॉज कर सकता है। ओके, देन हम देखते हैं पैथोजेनेसिस, यानी कि ये क्या पैथोजेनेसिस है, किस तरीके से ये डिसीज़ कॉज करता है। तो देखा जाता है जो Clostridium Tetani है ये कुछ ऐसे एक्सोटॉक्सिन्स को रिलीज़ करता है और वो एक्सोटॉक्सिन क्या करते हैं, डिसीज़ को करने में हेल्प करते हैं। एक्सोटॉक्सिन क्या है, एक्सोटॉक्सिन को इसमें बोलते हैं हम, इसमें एक्सोटॉक्सिन को बोल रहे हैं टेटेनोस्पास्मिन। टेटेनोस्पास्मिन इसको बोल रहे हैं इस एक्सो एक्सोटॉक्सिन को, और इसको हम और क्या बोलते हैं, टिटनस टॉक्सॉइड भी बोलते हैं, सॉरी टिटनस टॉक्सिन भी बोलते हैं। टिटनस टॉक्सिन आ, वो आ, वो टॉक्सिन जो कि क्या कर रहा है, टिटनस कॉज कर रहा है या फिर क्लॉस्ट्रीडियम टिटनस के द्वारा क्या कर रहा है, रिलीज किया जा रहा है। तो इस टॉक्सिन में देखा जाता है कि दो फ्रेगमेंट्स पाए जाते हैं, ए एंड बी। अब ये दो फ्रेगमेंट क्या करते हैं, आ, जो ए है एंड बी है, तो देखा जाता है कि जो सबसे ज़्यादा हैवी फ्रेगमेंट होता है उसको हम बोलते हैं बी, और जो लाइट फ्रेगमेंट होता है उसको हम बोलते हैं ए। जो हैवी फ्रेगमेंट होता है वो क्या करता है, हमारी बॉडी के अंदर एंटर करके, यानी कि वो बैक्टीरिया कुछ ऐसे टॉक्सिन रिलीज कर रहा है जिसका जो बी फ्रेगमेंट है वो क्या कर रहा है, हमारे जो न्यूरॉन्स हैं उनको क्या करता है, बाइंड कर लेता है। न्यूरॉन्स के साथ बाइंड करने के बाद क्या करता है, जो फ्रेगमेंट ए है वो जाके क्या करता है, जो भी आ, हमारे न्यूरोट्रांसमीटर्स हैं उनको ब्लॉक कर देता है और उसकी वजह से क्या होता है, कई जगह पर हमारे बॉडी में स्पास देखा जाता है या फिर पैरालिसिस देखा जाता है। हमारी जो मसल्स होती हैं वो इतनी ज़्यादा कॉन्स्ट्रक्ट हो जाती हैं, उनकी वजह से आ, कई जगह पर हमारे फंक्शंस इनहिबिट हो जाते हैं, अफेक्ट हो जाते हैं। तो ये सारे क्या होते हैं, इसके कुछ ऐसे पैथोजेनेसिस है जो कि क्या करती हैं, डिसीज़ कॉज करने में हेल्प करती हैं। देन हम देखते हैं कि इसकी वजह से आ, क्या क्या डिसीज़ कॉज हो सकती हैं, कौन कौन सी डिसीज़ कॉज होती हैं। तो first one is the cephalic tetanus. Okay, अब सेफेलिक टेटनस क्या है? सेफेलिक रिलेटेड टू हेड, जो हमारे हेड में हो रहा है। हेड में कैसे हो सकता है? कोई भी अगर इंजरी हुई है, हेड इंजरी हुई है, हेड इंजरी के अलावा अगर ईयर इन्फेक्शन है, तो जो ईयर इन्फेक्शन है या फिर हेड इंजरी हुई है उस वुंड के थ्रू या फिर ईयर इन्फेक्शन के थ्रू ही हमारे वहाँ पर टेटनस कॉज कर सकता है। तो देखा जाता है कि ये ईयर इन्फेक्शन कॉज करता है, जिसकी वजह से क्या हो रहा है, आ, वहाँ की जो मसल्स हैं, हमारी जो लेटरल और बाईलेटरल मसल्स होती हैं वो काफ़ी ज़्यादा कॉन्स्ट्रिक्ट हो जाती हैं और कॉन्स्ट्रिक्ट होने की वजह से क्या होता है, वहाँ पर ऐसे मसल्स में इन, आ, जो जो भी हमारी एक्टिविटी है मसल्स की वो अच्छे से प्रॉपर नहीं हो पाती, जिसकी वजह से देखा जाता है जो हमारा लॉक जॉ देखा जाता है। लॉक जॉ क्या नहीं, हमारा जो जॉ होता है वो अच्छे से मूवमेंट। तो क्या था, जैसे कि हमने देखा कि वहाँ पर बहुत ज़्यादा मसल कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है और मसल कॉन्ट्रैक्शन की वजह से क्या हो रहा है, वहाँ पर जो अदर मसल्स है जैसे कि आ, हमारे जो जॉ की मसल्स हैं वो भी क्या हो रही हैं, अच्छे से काम नहीं कर पा रही है, अच्छे से एक्टिविटी नहीं कर पा रही है, जिसकी वजह से वहाँ पर लॉक जॉ देखा जा सकता है। लॉक जॉ में क्या होता है, एक पर्सन अपना जो जॉ है उसको मूवमेंट नहीं कर पाता, उससे बोल नहीं पाता। ओके, तो इस तरीके से लॉक जॉ देखा जा सकता है। अगर हम सेकंड की बात करें तो there the post abortal and puerperal tetanus. Okay, post abortal यानी यानी कि अबॉर्शन के अबॉर्शन के बाद जो होता है, जैसे कि अबॉर्शन किया जा रहा है, अबॉर्शन के लिए जो भी इंस्ट्रूमेंट यूज़ किए जा रहे हैं, मान हो सकता है कि वो कंटेमिनेटेड हो और उन कंटेमिनेटेड इंस्ट्रूमेंट की वजह से क्या हो सकता है, ये बैक्टीरिया ट्रांसमिट हो सकता है। तो देखा जाता है कि प्यूरपेरल टेटनस जो होता है बहुत ही कम देखा जाता है, बहुत ही रेयरली देखा जाता है। साथ ही साथ मैंने आपको बताया कि प्यूरपेरल टेटनस में क्या हो रहा है, प्यूरपेरल टेटनस में देखा जाता है जो पोस्ट एबॉर्टल टेटनस होता है उसमें ये देखा जाता है कि अगर कोई भी इंस्ट्रूमेंट जो कि इन्फेक्टेड है, कंटेमिनेटेड है, वो अगर इंसर्ट किया जाता है अबॉर्शन के लिए तो उसकी वजह से हो सकता है। थर्ड हम बात करते हैं नियोनेट टेटनस की। नियोनेट टेटनस में क्या देखा जाता है, ये बच्चों में देखा जा रहा है, इसकी जो मॉर्टेलिटी रेट होती है बहुत ज़्यादा हाई होती है, तो इसकी वजह से ये नियोनेटल टेटनस हो सकता है बच्चे में। थर्ड हम देखते हैं जनरलाइज्ड टेटनस। जनरलाइज्ड तो जनरलाइज्ड टेटनस में ये देखा जाता है कि इसमें जनरलाइज यानी पूरी बॉडी में जो भी स्केलेटल मसल्स होती हैं उन सभी में क्या देखा जा रहा है, वहाँ पे है ना जो भी मसल्स हैं वहाँ पे काम नहीं करती हैं, वहाँ पे पैरालिसिस देखा जाता है। ओके, वो सारी स्केलेटल मसल्स क्या हो जाती हैं, अफेक्ट हो जाती हैं। अगर हम बात करें लोकल टेटनस के बारे में तो लोकल टेटनस में क्या होता है, लोकली किसी पार्ट में हो रहा है, वहाँ पे इन्फेक्शन हो रहा है, उस जगह की जो मसल्स हैं वहाँ पे वो काम नहीं करेंगी। तो ये लोकली अफेक्ट कर रहा है मसल्स को, और जनरलाइज टेटनस में क्या हो रहा है, ऑल स्केलेटल मसल्स क्या हो रही है, अफेक्ट हो रही है। देन हम बात करते हैं लेबोरेटरी डायग्नोसिस के बारे में। लेबोरेटरी डायग्नोसिस में हम ये देखते हैं कि कैसे इसको डायग्नोसिस कर सकते हैं। So first one is the specimen collection. Specimen collection कर सकते हैं जहाँ पर भी इन्फेक्शन हो रहा है तो उसका आ, हम स्पेसिमेन लेके उसको कलेक्ट करके क्या कर सकते हैं, आगे उसको कल्चर वगैरह करके आइडेंटिफाई कर सकते हैं। सेकंड हम देखते हैं माइक्रोस्कोप की एग्जामिनेशन। माइक्रोस्कोपिक एग्जामिनेशन में हम क्या करते हैं, इसको पहले स्टेनिंग करते हैं। स्टेनिंग करके पता पड़ता है कि ग्राम स्टेनिंग करते हैं तो उस पर ब्लू या पर्पल कलर दिखाई देगा। देन हम क्या करते हैं, उसकी जो मॉर्फोलॉजी है उसको देखते हैं कि ड्रम स्टिक जैसा दिखता है। उसके बाद उसको माइक्रोस्कोप की हेल्प से क्या करते हैं, आइडेंटिफाई करते हैं। थर्ड हम देखते हैं कल्चरल कैरेक्टरिस्टिक, यानी कि किस तरीके से हम कल्चर कर सकते हैं। इसमें कल्चरल कैरेक्टरिस्टिक देखी जाती है कि एनारोबिक है तो एनारोबिक इसमें है ना कल्चर प्रोवाइड किया जाता है। देन देखते हैं ऑप्टिमम टेम्परेचर इसमें 36 डिग्री 37 डिग्री सेल्सियस में प्रोवाइड किया जाता है, इसलिए इससे अच्छे से ग्रो कर पाएँ। एंड देन देखते हैं पीएच, तो पीएच इसमें देखा जाए 7.4 इसमें पीएच प्रोवाइड किया जाता है। अगर कल्चर की बात किया जाए तो कल्चर में हम देखते हैं क्योंकि ये एनारोबिक बैक्टीरिया है तो इसमें हम क्या करते हैं, रॉबर्टसन कुक्ड मीडियम प्रोवाइड करते हैं, साथ ही साथ on blood agar medium provide करते हैं। ब्लड अगार मीडियम में क्या हेमोलाइसिस देखा जाता है, जो ब्लड होती हैं, जो, जो आरबीसी सेल्स होते हैं वो ब्रेक हो जाते हैं। देन हम बात करते हैं बायोकेमिकल रिएक्शन के बारे में। तो बायोकेमिकल रिएक्शन में क्या होता है, बायोकेमिकल रिएक्शन में देखा जाता है कि, कि ये क्या करता है, प्रोटीन को ब्रेक कर देता है। इसके अंदर प्रोटियोलाइटिक प्रॉपर्टीज होती हैं। अगर हम बात करें अदर्स के बारे में तो देखा जाता है कि वो फर्मेंटेशन में पार्टिसिपेट करते हैं, बल्कि ये जो है ये बैक्टीरिया फर्मेंटेशन नहीं करता, ये क्या करता है, प्रोटीन को ब्रेक करता है। देन हम बात करते हैं ट्रीटमेंट के बारे में कि ट्रीटमेंट हम कैसे कर सकते हैं। ट्रीटमेंट में देखा जाता है कि उसमें ह्यूमन टिटनस इम्यूनोग्लोबुलिन देते हैं, जिसको हम बोल रहे हैं टीआईजी। तो इसके थ्रू हम क्या कर सकते हैं, जो भी टॉक्सिन है हमा-, हमारी बॉडी के अंदर उसको न्यूट्रलाइज कर सकते हैं। देन देखते हैं कि एंटीबायोटिक थेरेपी दे सकते हैं। एंटीबायोटिक थेरेपी में हम क्या करते हैं, एंटीबायोटिक थेरेपी पे हम पेनिसिलिन दे सकते हैं, मेट्रोनिडाजोल दे सकते हैं और इसके थ्रू हम क्या कर सकते हैं, ट्रीट कर सकते हैं। देन हम बात करते हैं प्रिवेंशन के बारे में कि किस तरीके से हम इसको प्रिवेंट कर सकते हैं। तो प्रिवेंशन के लिए हम इम्यूनाइजेशन कर सकते हैं। इम्यूनाइजेशन हम करते हैं टॉक्सॉइड, टिटनस, टिटनस टॉक्सॉइड के द्वारा। देखा जाता है कि इसकी एक ट्रिपल ट्रिपल वैलेंट वैक्सीन आती है, आ, जिसको देखा जाता है कि इसमें डिप्थीरिया, पर्टुसिस और टिटनस तीनों की वैक्सीन होती है। इसको हम प्रोवाइड करके क्या कर सकते हैं, ट्रीट कर सकते हैं। तो आज हमने क्या देखा, आज हमने देखा क्लॉस्ट्रीडियम टेटानाई को। आई होप आपको आज का टॉपिक समझ में आया होगा। अगर आपको इस टॉपिक से रिलेटेड कोई भी डाउट है तो आप पूछ सकते हैं। Thank you.